हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है upload attachment from Jotform submission to OneDrive. Jotform जो कि हमारी एक फॉर्म बिल्डर एप्लीकेशन है, उसमें हमें एक फाइल अटैचमेंट रिसीव हो रहा है फॉर्म रिस्पॉन्सेस के थ्रू, और हम चाहते हैं कि सेम फाइल OneDrive में अपलोड हो जाए एज अ बैकअप। पर ऐसा करना पॉसिबल इसलिए नहीं है क्योंकि Jotform और OneDrive के बीच में कोई भी डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है, तो ये प्रोसेस हमको बार-बार मैन्युअली करना पड़ता है। पर आज मैं आपके लिए एक ऐसा ऑटोमेशन लेके आया हूं Pabbly Connect की मदद से, जिसमें हमारा ट्रिगर होगा Jotform में कोई नया रिस्पॉन्स या नई एंट्री रिसीव होना और सेम फाइल OneDrive में एज अ बैकअप अपलोड हो जाना। तो ये प्रोसेस हम कैसे करेंगे, आइए देखते हैं मेरी स्क्रीन पे।
जैसा कि आप देख सकते हैं, ये है मेरे Jotform का अकाउंट। Jotform एक फॉर्म बिल्डर एप्लीकेशन है और हमने यहाँ पे एक फॉर्म बिल्ड करा है जिसको हमने नाम दिया है न्यू पोजीशन का। जो जॉब एप्लीकेंट के रिज्यूमे है वो हम OneDrive में जाके अपलोड करना चाहते हैं इस पर्टिकुलर फोल्डर में जिसको मैंने नाम दिया है रिज्यूमे। ऐसा करने के लिए हमें Jotform और OneDrive के बीच में एक ऐसा ऑटोमेशन क्रिएट करना पड़ेगा कि कोई भी जॉब एप्लीकेंट अगर हमारी ऑर्गेनाइजेशन में अप्लाई कर रहा है तो उसका जो रिज्यूमे है वो ऑटोमेटिकली जाके OneDrive में अपलोड हो जाए एज अ बैकअप। तो ये करने के लिए हम चलेंगे न्यू टैब पे और यहाँ पे टाइप करेंगे W W W dot P A B B L Y dot com slash connect. ये है Pabbly का लैंडिंग पेज। Pabbly एक बहुत ही अमेजिंग सॉफ्टवेयर है जहां आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को कनेक्ट या ऑटोमेट कर सकते हैं। अगर आप नए यूजर हैं तो जाइए साइन अप फॉर फ्री पे, जहां आपको हर महीने मिलेंगे नए टास्क ऐसे ऑटोमेशन क्रिएट करने के लिए। अगर आप एग्जिस्टिंग यूजर हैं तो क्लिक करिए साइन इन पे और साइन इन पे क्लिक करते ही आप देखेंगे यहाँ पे आ जाएंगे Pabbly की सारी मेन ऐप्स। तो आज हमको यूज़ करना है Pabbly Connect, क्योंकि आज हमको एक ऑटोमेशन क्रिएट करना है, इसलिए हम जाएंगे Pabbly Connect पे, क्लिक करेंगे एक्सेस नाउ पे। एक्सेस नाउ पे क्लिक करते ही यहाँ हमारे सामने आएगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। राइट साइड में जाना है हमको, क्रिएट वर्कफ्लो पे क्लिक करना है और इस वर्कफ्लो को एक नाम देना है। तो आज का हमारा ऑब्जेक्टिव ये है कि जब भी Jotform में कोई जॉब एप्लीकेशन हम रिसीव करते हैं तो उसमें जो हमको अटैचमेंट रिसीव हो रहा है रिज्यूमे का, वो हम OneDrive में जाके अपलोड करना चाहते हैं। तो इसलिए मैं इसको आज नाम दे रहा हूँ upload attachment from Jotform to OneDrive। आप इसे इसके अलावा कोई भी नाम दे सकते हैं। क्लिक करेंगे हम क्रिएट पे और आप देखेंगे हमारा वर्कफ्लो क्रिएट हो जाएगा और इसके बाद हमारे सामने आती हैं ये दो इंपॉर्टेंट विंडोज़, जिन्हें हम कहते हैं ट्रिगर एंड एक्शन। बेसिकली ये दो ऐसे प्रिंसिपल या कॉन्सेप्ट्स हैं जिसमें हमारा पूरा ऑटोमेशन वर्क करता है। ट्रिगर कहता है व्हेन दिस हैपन, मतलब जब ऐसा हो तो एक्शन कहता है डू दिस, मतलब ऐसा करो। तो आज का जो हमारा ऑब्जेक्टिव है उसके हिसाब से जो हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन होने वाली है वो होगी Jotform। तो यहाँ पे हम सिलेक्ट करेंगे Jotform और ट्रिगर इवेंट हम सिलेक्ट करेंगे न्यू रिस्पॉन्स, मतलब Jotform जो हमारी फॉर्म बिल्डर एप्लीकेशन है, जो हमने यहाँ फॉर्म बिल्ड करा था, इस पर अगर कोई भी रिस्पॉन्स रिसीव होता है तो वह Pabbly Connect के पास कैप्चर हो जाए। इसके बाद आप देखेंगे जैसे ही मैंने ट्रिगर इवेंट पर न्यू रिस्पॉन्स सिलेक्ट करा, हमको Pabbly Connect ने दिया है एक वेबहुक यूआरएल। वेबहुक यूआरएल एक ब्रिज की तरह काम करता है दो एप्लीकेशंस को कनेक्ट करने में। तो ये है हमारा वेबहुक यूआरएल, ये हम यहाँ से करेंगे कॉपी और वापस चलेंगे हमारे Jotform के अकाउंट पे और क्लिक करेंगे अपने फॉर्म पे जो हमने क्रिएट किया था। तो ये था फॉर्म जो मैंने बिल्ड किया था, इस पर मैंने ये फील्ड्स बनाई हैं, first name, last name, email address, gender, phone number and resume. मतलब जो भी जॉब एप्लीकेंट हमारी कंपनी या ऑर्गेनाइजेशन में अप्लाई करेगा तो उसे ये फॉर्म फिल करना पड़ेगा और उन्हें अपना रिज्यूम यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा। अब हम चाहते हैं कि जब भी हमें कोई रिज्यूम अपलोड हो ऑटोमेटिकली वो Jotform से जाके OneDrive में अपलोड हो जाए एज अ बैकअप। अब हम चलेंगे सेटिंग्स में और सबसे पहले करेंगे Jotform को Pabbly Connect से कनेक्ट। तो सेटिंग्स में आते ही आपको लेफ्ट साइड में दिखेगा इंटीग्रेशन, हमको जाना है इंटीग्रेशन पे और यहाँ पे हमको सर्च करना है वेबहुक। सर्च करेंगे वेबहुक तो आप देख सकते हैं ये है वेबहुक्स, इस पर हमको क्लिक करना है और यहाँ पे हमको वो यूआरएल पेस्ट करना है। जैसा कि आपको याद होगा Pabbly Connect ने हमको एक यूआरएल दिया था वेबहुक यूआरएल, ये यूआरएल हमको यहाँ से कॉपी करना है, वापस जाना है Jotform पे और यहाँ पे हमको इसको पेस्ट कर देना है। तो ये मैं करूँगा पेस्ट और क्लिक करूँगा कंप्लीट इंटीग्रेशंस पे। तो आप देख सकते हैं हमारा इंटीग्रेशन रेडी हो चुका है। अब हम क्लिक करेंगे फिनिश पे और अब फिल करेंगे हम अपना फॉर्म। तो जैसे कि आप Pabbly Connect पे देख सकते हैं यहाँ पे हमको लिखा आ रहा है waiting for webhook response, do a test submission record so that data can be recorded here in the webhook response. इसका मतलब अब हमको अपना फॉर्म फिल करना है और जैसे ही हम Jotform पे अपना फॉर्म फिल करेंगे Pabbly Connect के पास जो भी डेटा है इस फॉर्म का वो रिस्पॉन्स यहाँ पे कैप्चर हो जाएगा। तो चलते हैं Jotform पे, क्लिक करते हैं प्रीव्यू फॉर्म पे और इस फॉर्म को भरते हैं कुछ डमी डिटेल्स के साथ। फर्स्ट नेम मैं इसको देता हूँ टेस्ट यूजर, ईमेल एड्रेस पे हम डालते हैं pabblytudes at the rate gmail dot com, gender male and phone number 9। अब हम यहाँ पे अपलोड करते हैं हमारा रिज्यूमे फाइल। तो ब्राउज फाइल पे हमको क्लिक करना है और आपका रिज्यूमे फाइल यहाँ पे हमको पेस्ट कर देना है। तो जैसे मेरे को ये फाइल अपलोड करनी थी तो मैंने ये रिज्यूमे फाइल यहाँ पे अपलोड कर दिया और अब हमको सिंपली क्लिक करना है सबमिट फॉर्म पे। तो आप देख सकते हैं हमारा जो फॉर्म सबमिशन है वो रिसीव हो चुका है। इसका मतलब जो हमारा फॉर्म है वो सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। अब चलते हैं Pabbly Connect पे और चेक करते हैं कि क्या वहाँ पे हमको एपीआई रिस्पॉन्स रिसीव हुआ है या नहीं। तो आप देख सकते हैं हमको एपीआई रिस्पॉन्स रिसीव हो चुका है। ये थी वो फाइल, रिज्यूमे वाली फाइल जो हमने अपलोड करी थी। ये था हमारा phone number, gender, email ID and form title. इसका मतलब जो हमारा फर्स्ट स्टेप ऑफ इंटीग्रेशन है वो वर्क कर रहा है। हमने Jotform को Pabbly Connect से कनेक्ट कर दिया है। अब चलते हैं हमारी नेक्स्ट स्टेप की ओर जो कि होने वाली है एक्शन स्टेप। तो अब हम चाहते हैं कि जब भी Jotform में कोई जॉब एप्लीकेंट अपना रिज्यूम अपलोड करे तो वो ऑटोमेटिकली जाके OneDrive में इस फोल्डर में अपलोड हो जाए। तो वापस चलते हैं Pabbly Connect पे और एक्शन स्टेप में हम चूज करते हैं यहाँ पे अपनी एप्लीकेशन। तो आज की जो हमारी दूसरी एप्लीकेशन होगी वो होगी OneDrive.
तो microsoft OneDrive को हम सिलेक्ट करेंगे एक्शन स्टेप में और एक्शन इवेंट में हम सिलेक्ट करेंगे upload a file. Upload a file मैंने इसलिए सिलेक्ट करा है क्योंकि मैं चाहता हूँ जो रिज्यूमे वाली फाइल है वो Jotform से OneDrive पे अपलोड हो जाए, इसलिए हमने ये चूज़ किया एक्शन इवेंट पे अपलोड फाइल। क्लिक करेंगे वापस कनेक्ट पे, ऐड न्यू कनेक्शन पे और कनेक्ट करेंगे हमारा microsoft OneDrive Pabbly Connect के साथ। तो आप देख सकते हैं मेरा अकाउंट ऑलरेडी लॉग्ड इन है, इसलिए बस मेरे को एक्सेस देना पड़ेगा Pabbly Connect को। तो चलते हैं, इसको देते हैं एक्सेस और आप देख सकते हैं हमारा ऑथराइजेशन यहाँ पे सक्सेसफुल हो जाएगा और हमारा जो microsoft OneDrive का अकाउंट है वो भी Pabbly Connect से कनेक्ट हो जाएगा। तो हमारा अकाउंट कनेक्ट हो चुका है। अब यहाँ पे आता है हमारे पास ये columns like folder list, file name, file URL and file. तो फोल्डर लिस्ट में हमको सबसे पहले सिलेक्ट करना है हमारा फोल्डर। तो जैसे कि आप सब जानते हैं कि जो हमारी रिज्यूमे वाली फाइल है वो हम microsoft OneDrive में इस फोल्डर में अपलोड करना चाहते हैं। तो हमको यहाँ पे सिलेक्ट करना पड़ेगा हमारा पर्टिकुलर फोल्डर जिसपे हम अपनी रिज्यूमे वाली फाइल अपलोड करना चाहते हैं। तो वापस चलते हैं Pabbly Connect पे और यहाँ पे सिलेक्ट करते हैं हमारा फोल्डर रिज्यूम है। आप यहाँ से नया फोल्डर भी क्रिएट कर सकते हैं, आप इस पे क्लिक करके नया फोल्डर बना सकते हैं। मैंने ऑलरेडी ये फोल्डर क्रिएट करके रखा है, इसलिए मैंने यहाँ पे जाके फोल्डर चूज कर लिया है। अब आते हैं हम अपने फाइल नेम पे। तो फाइल नेम मैं चाहता हूँ जो रिज्यूमे वाली फाइल है मैं उसको ये नाम देना चाहता हूँ कि जो जॉब एप्लीकेंट का नाम है, जो हमारी कंपनी या ऑर्गेनाइजेशन में अप्लाई कर रहा है, मैं उसी के नाम से रिज्यूमे वाले फोल्डर में रिज्यूम अपलोड करना चाहता हूँ और उसी सेम नाम से जो जॉब एप्लीकेंट का नाम है। तो यहाँ पे हम यूज़ करेंगे मैपिंग का। मैपिंग एक बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। मैपिंग का मतलब ये होता है जो ट्रिगर में हमको रिस्पॉन्स रिसीव हुआ है वही हम यहाँ पे यूज कर लेते हैं। तो जैसा कि आप सबको पता है जो जॉब एप्लीकेंट ने, जैसा अभी हमने Jotform में एक फॉर्म सबमिशन किया था तो उसमें हमने फर्स्ट नेम और लास्ट नेम चूज करा था, वही हम यहाँ पे मैप कर देंगे। मैं आपको बताता हूँ कि मैपिंग कैसे की जाती है। हमको सिंपली यहाँ पे क्लिक करना है और आप देख सकते हैं Jotform जो कि हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन थी वो यहाँ पे हमारे सामने ओपन हो चुकी है। सिंपली हमको ड्रॉप डाउन पे क्लिक करना है और यहाँ पे हमको चूज करना है हमारा फर्स्ट नेम और लास्ट नेम। तो जैसा कि आप सब जानते हैं अभी हमने जब फॉर्म सबमिशन किया था तो उसमें हमने फर्स्ट नेम और लास्ट नेम डिटेल्स हमने ऐड करी थी। Jotform में जो हमने फॉर्म सबमिट किया था वही हम यहाँ पे मैप कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं सिलेक्ट करता हूँ, सर्च करता हूँ हमारा फर्स्ट नेम। तो जैसा कि आप सबको याद होगा हमारा फर्स्ट नेम था टेस्ट। तो ये था मेरा फर्स्ट नेम और मेरा लास्ट नेम था, बीच में हमको देना है स्पेस और अब हमको मैप करना है हमारा लास्ट नेम का डेटा। तो लास्ट नेम था मेरा यूजर। तो ये है मेरा लास्ट नेम और ये है मेरा फर्स्ट नेम। मैं चाहता हूँ कि जो भी रिज्यूमे वाली फाइल अपलोड हो वो जॉब एप्लीकेंट के नाम पे ही अपलोड हो, इसलिए मैंने यहाँ पे मैपिंग का यूज़ किया है। अगर हम इसको स्टैटिकली या मैनुअली टाइप करके अगर हम इस फील्ड्स फिल करते तो ये डेटा हमेशा स्टैटिक ही रहता। इसके बाद अगर कोई भी जॉब एप्लीकेंट हमारी ऑर्गेनाइजेशन में अप्लाई करता तो सेम नाम के साथ ही उसका रिज्यूम OneDrive में जाके अपलोड होता। इसलिए हमने यहाँ पे मैपिंग का यूज किया है क्योंकि जब भी ये वर्क फ्लो रन करेगा न्यू डेटा के साथ ये डेटा अब ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगा। अब हमको यहाँ पे मैप करना है फाइल यूआरएल। तो वापस हम मैपिंग का यूज करेंगे, वापस हम जाएंगे Jotform न्यू रिस्पॉन्सेज में और क्लिक करेंगे ड्रॉप डाउन पे और यहाँ से सिलेक्ट करेंगे हम अपना फाइल का यूआरएल। तो ये था हमारी फाइल का यूआरएल, ये हम यहाँ से करेंगे सिलेक्ट और फाइल को हम रखेंगे डिफॉल्ट पे ही और सिंपली हमको क्लिक करना है save and send test request पर। और जैसे ही मैं save and send test request पे क्लिक करूंगा आप देखेंगे ऑटोमेटिकली जो हमारा रिज्यूमे है वो OneDrive में जाके इस फोल्डर में अपलोड हो जाएगा।
तो चलते हैं Pabbly Connect पे, क्लिक करते हैं save and send test request पर और आप देख सकते हैं जो हमको रिस्पॉन्स एपीआई का रिसीव हुआ है वो पॉजिटिव रिस्पॉन्स रिसीव हुआ है। इसका मतलब जो हमारी रिज्यूमे वाली फाइल है वो OneDrive में जाके अपलोड हो चुकी है। तो चलते हैं हमारे OneDrive पे और ओपन करते हैं हम रिज्यूमे वाला फोल्डर और करते हैं इसको रिफ्रेश। तो आप देख सकते हैं ये टेस्ट यूजर का रिज्यूमे जो था, जो मैंने यहाँ पे Pabbly Connect पे अपलोड किया था, वो OneDrive में जाके ऑटोमेटिकली अपलोड हो चुका है। इसको ओपन करते हैं तो देखिए ये रिज्यूमे यहाँ पे आके अपलोड हो चुका है। इसका मतलब जो हमने ऑटोमेशन बनाया है वर्क कर रहा है। जैसे ही Jotform में कोई जॉब एप्लीकेंट अप्लाई करेगा, अपना रिज्यूमे अपलोड करेगा, ऑटोमेटिकली वो जाके OneDrive में इस पर्टिकुलर फोल्डर में अपलोड हो जाएगा। बस हमको यहाँ पे एक बात का बहुत अच्छे से ध्यान रखना है कि जो भी फाइल है उसको हमें प्रॉपर एक्सटेंशन में ही अपलोड करना है। जैसे स्क्रीनशॉट डॉट जे पी जी, अगर पीडीएफ में फाइल होगी तो हमको पीडीएफ में अपलोड करनी है, अगर जेपीजी में होगी तो हमको जेपीजी में अपलोड करना है। अब चलते हैं हम इसको रियल टाइम में टेस्ट करने। वापस चलते हैं हम अपने Jotform पे और फिर से फिल करते हैं अपना ये फॉर्म डमी डिटेल्स के साथ। तो मैं फिर से फिल करूंगा ये फॉर्म। फर्स्ट नेम में हम यहाँ पे फिल करते हैं demo, last name use and email address X Y Z at the rate Gmail dot com, gender male and phone number. Upload करते हैं हमारा रिज्यूमे। वापस जाते हैं ब्राउज फाइल में और अपलोड करते हैं एक और रिज्यूम। अब देख सकते हैं मैंने यहाँ पे रिज्यूम अपलोड कर दिया। आप क्लिक करते हैं हम सबमिट फॉर्म पे, तो देख सकते हैं हमारा जो फॉर्म सबमिशन है वो रिसीव हो चुका है। हमने फॉर्म सक्सेसफुली सबमिट कर दिया है। अब चलते हैं वापस OneDrive पे और इसको करते हैं रिफ्रेश और देख सकते हैं यहाँ पे रिज्यूमे अपलोड हो चुका है डेमो यूज़ के नाम से। मैंने डेमो यूज़ ही नाम दिया था, आपके सामने मैंने अभी फॉर्म फिल किया है। इसका मतलब Jotform में कोई भी जॉब एप्लीकेंट अगर अपना फॉर्म सबमिट कर रहा है और रिज्यूम अपलोड कर रहा है, OneDrive पे जाके वो automatically resume as a backup upload हो रहा है। तो हमारा ऑटोमेशन जो हमने Pabbly Connect पे बनाया था वो वर्क कर रहा है। तो सिंपली हमने दो स्टेप में ऑटोमेशन बनाया था, जिसमें हमारा ट्रिगर था Jotform में नया रिस्पॉन्स आना और एक्शन था हमारा microsoft OneDrive में वो सेम फाइल या अटैचमेंट अपलोड हो जाना। अगर आप भी इस ऑटोमेशन का यूज़ करना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां आप इसे बड़ी आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं।
सिर्फ यही नहीं, आप और भी एप्लीकेशन के इंटीग्रेशन Pabbly Connect की मदद से बना सकते हैं। इसके लिए आप हमें ईमेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पर। अगर आपको कोई क्वेरीज है, आपके कोई डाउट्स है तो आप जा सकते हैं forum dot Pabbly dot com पर। अगर आपको प्राइसिंग रिलेटेड कोई इशू है तो आप जा सकते हैं इस लिंक पर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.